नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, काफ़ी दोस्तों के डाउट आ रहे थे कि एनएचपीसी लिमिटेड में जो जेई की पोस्ट आ रही है और टीएडीसी इंडिया लिमिटेड में जो जेई की पोस्ट आ रही है, उसमें काफ़ी लोगों को फॉर्म भरने में दिक्कतें हो रही है और बहुत सारे डाउट आ रहे हैं कि कौन सा फॉर्म भरना है, कौन सा नहीं भरना, बोथ किसने भरना है। तो सारे डाउट क्लियर करेंगे इसी वीडियो के माध्यम से कि ओबीसी सेंटर लगेगा, स्टेट लगेगा, जितने भी आपके मुझे लगता है जितने डाउट होंगे सारे इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और टेलीग्राम का लिंक मैं दे दूंगा, वहाँ पे सारी अपडेट आपको मिल जाएगी, कमेंट बॉक्स में पिन हो जाएगा। बाकी आप इस वीडियो को अंत तक देखें, सारे आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले पढ़ लेते हैं joint recruitment examination to the various post of NHPC TADC। तो सबसे पहले नोट पढ़ लेते हैं, उसके बारे में आपके सारे डाउट क्लियर कर लेता हूँ, ठीक है। पहला नोट है candidate who hold a domicile of, domicile of either Uttar Pradesh और Uttarakhand are eligible to apply for the position of junior engineer civil electrical mechanical in TADC, NHPC और both organisation subject to, subjected to fulfilment to required eligibility criteria, ठीक है। Their application will be consider for the vacancy of junior engineer in respect will, ठीक है, बोथ ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका मतलब दोस्तों ये कहना चाह रहा है, मैं आपको फिर बता देता हूँ, T A D C N H P C के दोनों के फॉर्म जो पीडीएफ एप्लीकेशन फॉर्म है वो अलग-अलग फॉर्म है, परंतु जो फॉर्म भरे जाएंगे, फिल किया जाएगा, एक ही लिंक है उसका, उसी लिंक में आपको पूछा जाएगा। देखो दोस्तों, अगर आप उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के हो तो वहाँ पे पूछा जाएगा आपसे, आप टी ए डी सी का फॉर्म भरना चाहते हो, एन एच पी सी भरना चाहते हो, बोथ भरना चाहते हो। बोथ ऑप्शन वही करेगा जिसने ये क्राइटेरिया फिल कर लेगा। मैं बता देता हूँ बोथ कौन लोग भरेंगे, जिसका T A D C, T H D C में सब कुछ क्राइटेरिया फिल हो रहा होगा, यानी कि उसका अगर सेंटर ओ बी सी है या सेंटर ओ बी सी के बदले जैसे आपका एज, एज लिमिट उसके क्राइटेरिया के अंदर आ रही है, ठीक है, एज लिमिट आ रही है आपकी, और बाकी आपका जितने भी मतलब, अ, पैंसठ परसेंट वाला सीन भी है, पैंसठ परसेंट डिप्लोमा होना चाहिए, ये सब क्राइटेरिया आ रही है। मतलब आप यानी कि आप टी ए डी सी का फॉर्म अगर भर सकते हो और एन एच पी सी का दोनों का आपके क्राइटेरिया फुलफिल हो रही है तो आप बोथ पे क्लिक करें। कई दोस्त ऐसे होंगे जैसे कोई इकतीस बत्तीस साल का होगा, जैसे माना बात एग्जाम्पल, वो टी ए डी सी का फॉर्म नहीं भर सकता, परंतु जैसे एन एच पी सी का भर सकता है तो एन एच पी सी का भरेगा। जो जिसको फॉर्म भरना है एन एच पी सी अलग अलग, अगर किसी को एक ही फॉर्म भरना है एन एच पी सी का तो एन एच पी सी भरे, टी ए डी सी का टी ए डी सी का भरना है उसको भरे, जिसको बोथ भरना है बोथ भरे, क्योंकि फीस अलग लगेगी। अगर टी ए डी सी की करोगे तो टी ए डी सी की फीस लगेगी और बोथ भरोगे तो दोनों की छः सौ प्लस दो सौ पचानवे रुपये कटेंगे आपके, ठीक है। दूसरा नंबर है candidate from all state are eligible to apply all, all vacancy available आज। अगर जैसे उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के अलावा जैसे अदर स्टेट से कोई, वो सिर्फ उसके लिए सिर्फ एन एच पी सी का फॉर्म है, बाकी टीएडीसी नहीं है। टीएडीसी उसी के लिए है जिसके पास डोमिसाइल है, ठीक है। याद रखना, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में जो टीएडीसी की पोस्टें निकली है वही फॉर्म भर सकता है जिसके पास एम्प्लॉयमेंट हो, उत्तराखंड का एम्प्लॉयमेंट हो और डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो, वही इस फॉर्म को भर सकता है, ठीक है। Number three point, please refer to the advertisement advertisement number N H recruitment एक दो हज़ार तेईस for detail break up the vacancy of recruitment to the post of junior engineer, civil engineer, electrical, mechanical engineer, supervisor IT, supervisor survey, accountant, Hindi translate, draftsman, draftsman electrical, mechanical, NHPC. तो एनएचपीसी में ये सारे पोस्ट आ रही है। देखो एडवर्टाइज नंबर आप यहाँ से पढ़ सकते हो पूरा, इसमें ड्राफ्टमैन और सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इन सबकी जेई की पोस्ट है और अकाउंटेंट की पोस्ट भी, ठीक है। फिर टीएडीसी का देखो, इसमें आपने वैसे देखना है एडवर्टाइज नंबर इसका ग्यारह दो हज़ार तेईस है, इसका एक दो हज़ार तेईस है, ये ये देखना है आपको, ठीक है। इसमें भी सेम वही बोला है, टीएडीसी में सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल की तीनों के जेई के फॉर्म आ रखे हैं। बाकी मैं आपको बता देता हूँ, एज का आपने सब कुछ देख लेना है। जो फॉर्म फिल है वो अब स्टार्ट हो चुकी है नौ जून से, लास्ट डेट है तीस जून। तो तीस जून का बिल्कुल भी इंतज़ार मत करना, लास्ट में साइटें गड़बड़ होने लग जाती है, ठीक है। आपने फॉर्म कैसे कैसे भरना है यहाँ पर सब कुछ देख सकते हो, रीड ऑफ ये सब करना है, अपना I agree start करना है, बाकी एडवर्टाइजमेंट जो आपका नोटिफिकेशन है पूरे तरह से भर लेना है। अब आपके डाउट मैं आपको क्लियर कर लेता हूँ। जो भी दोस्त T H D C N H P C दोनों क्राइटेरिया को फिल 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 कर रहे हैं, ठीक है, एक मिनट है, टी एच डी सी और एन एच पी सी, अगर आप इसके क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हो तो आप बोथ में क्लिक कर लेना, ठीक है, बोथ हो जाएगा। अब आ रहा है कई लोगों की फ़ीस की दिक्कतें आ रही हैं। आपने देखा होगा कल कल सुबह तक, ठीक है, ग्यारह बारह बजे तक या दिन तक मान के चलो, फीस कट रही थी दो सौ पचानवे। सबका डाउट है दो सौ पचानवे क्यों कट रही है, टी ए डी सी की छः सौ है, इसकी दो सौ पचानवे है। अगर ये टेक्निकल फॉल्ट था, ठीक है, यह है टेक्निकल फॉल्ट, दो सौ पचानवे नहीं कर सकती क्योंकि दो सौ पचानवे फीस सिर्फ एन एच पी सी का, टी ए डी सी की छः सौ। अब कट रही जो आपकी फीस है आठ सौ पचानवे रुपये कट रही है, ठीक है, आठ सौ पचानवे रुपये इसकी टोटल फीस है, छः सौ टी ए डी सी की, दो सौ पचानवे एन एच पी सी। अब क्या होगा, तीसरा डाउट, पेपर एक होगा अलग अलग होगा, पेपर होगा एक, पेपर होगा एक, ठीक है, सब कुछ पीडीएफ में लिखा है, आप ढंग से पढ़ लेना, पेपर होगा एक, ठीक है, पेपर होगा एक। और उसके बाद क्या होगा, जब पेपर एक हो जाएगा, सिलेबस सब कुछ सेम है, पेपर होगा एक, उसके बाद क्या होगा, ये अलग अलग मेरिट बनाएंगे, क्योंकि टीएडीसी में इसके बाद इंटरव्यू मतलब एक प्रकार का वाइवा भी है, ठीक है, पंद्रह परसेंट जो भी इसका पंद्रह परसेंट लिखा है उसमें वाइवा होगा, और एनएचपीसी में डायरेक्ट फाइनल रिजल्ट है, ज्वाइनिंग है, और इसमें टीएडीसी में वाइवा, तो अलग अलग मेरिट बनेगी, ठीक है।
चौथा डाउट आपका ओबीसी सर्टिफिकेट से लेके, आप अगर टीएडीसी की जो नोटिफिकेशन उसको अच्छे से पढ़ोगे, उसमें साफ साफ लिखा है सेंटर का नॉन क्रिमिनल बना होना चाहिए। आपका सेंटर का नॉन क्रिमिनल ओबीसी वालों को सब कुछ पता है कि क्या होता है, सर्टिफिकेट बना होना चाहिए सेंटर का, ठीक है। और उसमें लिखा है दोस्तों, ये भी बड़ा नोटिस करना, आपका जो ओबीसी सर्टिफिकेट है, जैसे छः तारीख फॉर्म आया ना, छः तारीख, छः जून को आया फॉर्म, इसके छः मंथ पहले विद इन, विद इन का मतलब है छः मंथ के मतलब बोलने का मतलब है, अगर जैसे आपका फॉर्म आया छः जून 2023, विद इन छः मंथ मतलब छः मंथ के अंदर ओबीसी बना होना चाहिए। अब इसका छः मंथ आपका जब भी आ रहा है, लगभग लगभग दिसंबर आ रहा है, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून नवंबर आ रहा है, तो करीबन करीबन आपका मान के चलो छः नवंबर से ये एक मिनट है, हाँ, तो आप सीधे सीधे मैंने लगा दिया ये छः दिसंबर है, यानी कि आपका जो ओबीसी सर्टिफिकेट है सेंटर का छः दिसंबर से और छः जून के बीच बना होना चाहिए। ये लिखा है इसमें साफ साफ लिखा है, उसमें एक लाइन लिखी है with in six month before, ऐसा लिखा है बिफोर लास्ट जो डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट है सिक्स जून, उसके उसमें बना होना चाहिए। तो इसमें आप पढ़ लेना टीएडीसी के जो नोटिफिकेशन होगा अच्छे से पढ़ लेना। और दोस्तों आप कई चीज़ गलती मत करना, जैसे आप फोटो है, फोटो है वाइट बैकग्राउंड के लगाना, पीछे सब कुछ लिखा है, आप अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। फॉर्म रिजेक्ट होते हैं कई बार, वैसे नहीं होते हैं, पर बाई चांस हो गया एसएससी जैसा करता है तो कुछ भरोसा नहीं, इसलिए बैकग्राउंड में वाइट लगा लेना। एक बार चेक कर लेना, मैं आपको पहले बता रहा हूँ शायद वाइट ही है, पर एक बार आप चेक कर लेना फोटो उसमें ग्राफ में कि वाइट बैकग्राउंड है या नहीं है, ठीक है। बाकी सबके यही डाउट है, अगर इसके अलावा कोई डाउट बचते हैं तो आप आ, मेरे को कमेंट बॉक्स में डाल देना। वैसे तो मैंने सारे डाउट क्लियर कर दिए ओबीसी से लेके वगैरह वगैरह सब। और बाकी पोस्टें आपको पता है आपके लिए सारी एलिजिबल है। बैकलॉग जिसके लिए, जैसे जनरल के बैकलॉग में है नहीं तो जनरल के नहीं है, जैसे ओबीसी एससी एसटी वालों का है बैकलॉग, बैकलॉग प्लस करंट की जो वैकेंसी है वो सब आपके लिए हैं, ठीक है। तो टीएडीसी में टी कई लोग मेरे को बोलते हैं कि टीएचडीसी में आपने वीडियो में बोला इतनी वैकेंसी कहाँ है। आपने अगर देखा होगा टीएडीसी में जो वैकेंसी है, टीएडीसी में जो वैकेंसी है उत्तराखंड के लिए बोल रहा हूँ मैं खाली, नब्बे प्लस वैकेंसी है, नब्बे प्लस, भले ही जनरल की छः पोस्ट हैं, पर ओबीसी एससी एसटी वालों के बैकलॉग प्लस इसको मिला के नब्बे प्लस वैकेंसी है। और एनएचपीसी में कितने बता रहा था मैं, एक सौ सड़सठ के आसपास, लगभग लगभग देख लेना, एक सौ सड़सठ के आसपास टोटल वैकेंसी है के आसपास है, ठीक है। एक सौ सड़सठ या दो सौ सड़सठ है, जितनी भी आप देख लेना, बाकी मैंने आपको बता ही रखा है।
अच्छे से। और बाकी मैंने सब कुछ आपको क्लियर कर दिया, डाउट क्लियर है, फॉर्म बता दिया कैसे कैसे भरना है। और आप डायरेक्ट लिंक पे जाके वहाँ पे क्लिक करके आप अगर दोनों भरना चाहते हो, क्योंकि पेपर एक ही होगा, बोथ बोथ भर लेना, फीस दोनों को लगेगी, T A D C plus N H P C, जिसको एन एच पी सी भरना है ओनली। अब जैसे जनरल वालों की टी ए डी सी में छः सीटें हैं, अब कोई कोई हो सकता है एन एच पी सी में छः भरे, तो ऐसा हो सकता है छः सीटें भर उसमें हो सकता है, जैसे उसमें छः सीटें हैं, मैं आपको बता देता हूँ, एक मिनट, मैं ये बता रहे थे जैसे THDC में जनरल की जनरल की छः सीटें, अब हो सकता है छः सीटें उनको कम लगे तो वो खाली एन एच पी सी भर सकते हैं, खाली एन एच पी सी पे टिक करना है, जिसको दोनों भरना है बोथ कर लेना। बस यही था आपके लिए जानकारी। और जो भी टेलीग्राम पे नहीं जुड़े, टेलीग्राम पे जुड़ जाइए हमारे साथ, तो वहाँ पे आपको सारी लेटेस्ट अपडेट दे दी जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।